नमस्ते, Third Eye में आपका स्वागत है। आज हम लोग थोड़ी बात कर लेंगे देश का संविधान और उसके नीचे न्यायपालिका, कार्यपालिका और लेजिस्लेचर की, विधायिका की। 6 अक्टूबर को आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री jagan reddy साहब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब से मिले 6 अक्टूबर, इसी 6 अक्टूबर को। और उसके पहले ये भी पेपर में खबरें आई हैं कि उससे पहले वो अमित शाह से भी मिल लिए थे। ये स्टोरी पूरी तरह से इंडियन एक्सप्रेस ने और दी वायर ने आज और इंडियन एक्सप्रेस ने कल बहुत डिटेल में छापी है कि इसमें क्या क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या नहीं हुआ। बारह, मतलब ये मैं इसलिए ऑप्शन में बता रहा हूं कि ये सब लोग वहां से मिले। उसके बाद 10 अक्टूबर को एक प्रेस ब्रीफिंग हुई जिसमें उनके सहयोगी कल्लम साहब जो थे, जो पुराने चीफ सेक्रेटरी थे, जो अब इनके मुख्य मतलब अधिकारी हैं जो सब देखते हैं, उन्होंने एक प्रेस ब्रीफिंग की और वहां पे एक 8 पेज की चिट्ठी जो jagan reddy ने भारत के chief justice of India Bobde साहब को लिखी है और उसमें एनेक्शर्स भी बहुत लगाए हैं कि क्या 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 गलती हो रही है। ये हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार हो रहा है कि किसी जगह का एक चीफ मिनिस्टर आरोप लगा रहा है supreme court के नंबर 2 जज पे। नंबर 2 इन the sense कि अभी CJI सबसे सीनियर मोस्ट है, वो CJI है देश के, और जैसा कि परंपरा के हिसाब से होता है supreme court में, वो परंपरा इंदिरा गांधी ने तोड़ी थी जब इमरजेंसी लगी थी, लेकिन आज तक उसके अलावा वो परंपरा टूटी नहीं है। मतलब वो एक उनका मेथड है कि कौन सीनियर मोस्ट है वही CJI बनता है। तो अगर अभी के हिसाब से देखें तो चीफ जस्टिस बोबडे के बाद नेक्स्ट इन लाइन है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनने के लिए nv ramanna साहब। वो 24 अप्रैल 2021 से 26 अगस्त 2022 तक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहेंगे, अगर वो परंपरागत ढंग से चलता है, अनलेस अनटिल बीच में कुछ ऐसा ना हो जाए। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि उनके ऊपर jagan reddy साहब ने आरोपों की बाढ़ लगा दी है, और उन्हीं के ऊपर नहीं, वहां के कितने जज हैं आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के जो उनसे गठजोड़ में काम कर रहे हैं, jagan reddy के अगेंस्ट काम कर रहे हैं, चंद्रबाबू नायडू के पक्ष में काम कर रहे हैं, इस इस तरह के आरोप लगाए हैं। उस पर विस्तार से बाद में चर्चा हो जाएगी। लेकिन ये इसलिए आवश्यक है आपको समझना, ये कोई केवल न्यायपालिका की समस्या नहीं है, ये कहीं ना कहीं वो जो एक मैनेजमेंट ऑफ स्टेट है, मैनेजमेंट ऑफ इलेक्शंस है, ये सब चीजें एक दूसरे से अब घुल मिल गई हैं। हो क्या रहा है कि अब ये भी खबर आ रही है कि मोरल अब ये सर्टेन है कि jagan reddy nda ज्वाइन करने जा रहे हैं।
अभी तक jagan reddy nda का हिस्सा नहीं है। अच्छा, nda की हालत अभी क्या हो गई है कि उनके पास सहयोगी दल तो बहुत हैं, लेकिन पूरे nda में एक केवल रामदास अठावले हैं जो नॉन बीजेपी हैं। तो कायदे से सरकार कहने को nda की है, लेकिन फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस ये बीजेपी की सरकार है सेंटर में। तो अच्छा, ऐसा लग रहा है कि जो अभी खेल खेला गया है पटना में, बिहार में मतलब, तो बिहार इलेक्शन के बाद चीजें बहुत स्पष्ट हो रही हैं। हो सकता है बीजेपी की को 115, 120 सारी सीटों पे वो जीत जाए, लेकिन ये तय है कि नीतीश कुमार जो ये 70-71 सीट है उससे कम, बहुत कम सीटें आ रही हैं, क्योंकि उनको, उनको हराने का काम लोक जनशक्ति पार्टी के साथ एक अघोषित समझौता के साथ जो बीजेपी कर रही है। तो इसकी पूरी उम्मीद है कि अगर आप, आप फ्यूचर देखने की बात कर रहे हैं कि नीतीश कुमार के पास और कोई चारा नहीं रह जाएगा बल्कि nda से बाहर। हालांकि नीतीश कुमार nda का हिस्सा है पर उनका कोई मंत्री नहीं है मंत्रिमंडल में, तो उनको nda से बाहर आएंगे। अब वो nda से अगर बाहर आते हैं तो 16 एमपी उनके पास हैं लोकसभा में, jagan reddy के पास 22 एमपी हैं। और jagan reddy को यह भी कहा जा रहा है कि भाई हम तुम्हें कुछ एक्स्ट्रा आंध्र प्रदेश पैकेज या इस तरह की बातें करते हैं। अ, jagan reddy के ऊपर जो आरोप लगे हुए हैं उस पर भी अभी चर्चा कर ले रहे हैं, लेकिन इससे पहले वो जो आरोप लगा रहे हैं एनवी, एनवी रमन्ना पे, मुझे लगता है कि उसको ठीक से और क्या-क्या आरोप हैं और कैसे हैं, क्योंकि वो भी एक, एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है चीजें समझने के लिए, उस पर एक अलग से किसी दिन बात कर लेंगे, एक किसी एपिसोड में या लाइव में बात कर लेंगे। अभी हम लोग केवल अपना ध्यान रखते हैं कि jagan reddy ने चिट्ठी लिखी है, क्योंकि jagan reddy के ऊपर भी 2012 में सीबीआई ने चार्जेस फाइल किए थे जब उनके, और उसमें यह कहा गया था कि उनके पिता जब चीफ मिनिस्टर थे तो jagan reddy साहब ने एक लाख करोड़, एक लाख करोड़ का डिसप्रोपोर्शनेट एसेट, इतना पैसा उन्होंने कहीं, आ, मतलब, आ, मिसयूज करके उस ऑफिस को, चीफ मिनिस्टर के ऑफिस को, जो उनके पिता थे चीफ मिनिस्टर, इतना पैसा कमाया था। उस समय अगर आपको याद हो कि इस, इस चक्कर में वो अरेस्ट भी हुए थे मई 2012 में, फिर 16 महीने वो जेल में रहे थे, फिर वो बाहर आ गए थे। अब वो सारी चीजें इस समय एक सीबीआई की जो स्पेशल वहां पे कोर्ट है हैदराबाद में, उसमें वो फरवरी में एक हुई थी, डेट पड़ी थी, फिर कोरोना आ गया। अब उसका ऐसा कहा जा रहा है कि अब उसकी फाइनल सुनवाई या वो फिर से शुरू होने वाली है। उधर इन्होंने अपना एग्जाम्पशन किया, ले लिया था सीबीआई कोर्ट से कि हम एग्जाम्प्ट किया जाए पर्सनल अपीयरेंस से, उसके अगेंस्ट सीबीआई वाले गए थे हाई कोर्ट। मतलब अब इनकी दिक्कतें थोड़ी शुरू होंगी, इनके ऊपर जो कहते हैं सीबीआई कोर्ट का और सीबीआई का शिकंजा और कसेगा।
इनडायरेक्टली कहना यह है कि जैसा आपने हाल के दिनों में देखा होगा कि CBI also act as a मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के uh, किसके, किसको टाइट करना है, किसको वो करना है, उस तरह से एक्ट भी करती है। तो वो एक टूल भी जगन इनको रेड्डी साहब को, jagan reddy साहब को टाइट करने के लिए रहेगा। अब मैं थोड़ी आपसे बात कर ले रहा हूं इसलिए कि वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए समझने के लिए। देखिए, एक होता है supreme court का कॉलेजियम। कॉलेजियम इसलिए बोला जाता है कि वही कॉलेजियम इस देश में पहला अकेला देश दुनिया का है कि जहां जज अपॉइंट्स जज, और इसके अगेंस्ट कई बार कोशिश हुई है कि नेशनल जुडिशियल रिक्रूटमेंट बोर्ड बने, वो नहीं हो पा रहा है। उसकी जो अपनी खामियां हैं वो अपनी जगह है, लेकिन मैं केवल अपने को रिस्ट्रिक्ट रख रहा हूं कि कॉलेजियम आपको समझाने के लिए। कॉलेजियम में दो हैं, वन टू थ्री। इंपॉर्टेंट ये है कॉलेजियम में जो supreme court के जज नंबर एक जो CJI होते हैं, उसके बाद सीनियरिटी के हिसाब से दो तीन चार पांच, एक से पांच तक जजों को मिला के supreme court का कॉलेजियम बोला जाता है। उसमें किसी किसी मामले में एक दो तीन ही रहते हैं, लेकिन ज्यादातर मामले में एक दो तीन चार पांच जज रहते हैं। और जिस, मैं उस डिटेल में फिर कभी, लेकिन अभी आपको सिर्फ समझने के लिए बता दूं, नंबर एक पे हमारे CJI हैं, नंबर एक cji bobde साहब हैं, जो महाराष्ट्र के मूल निवासी और वहीं के हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करते थे, और 19 मार्च 2000 को वो बॉम्बे हाई कोर्ट में जज अपॉइंट हो गए थे। उसके मैं ये इसलिए समझते चलिए कि इसका कोई रेलेवेंस है तब मैं आपसे बात कर रहा हूं। फिर वो अच्छा रूट क्या होता है, पहले आदमी अपने हाई कोर्ट में जज बनता है और फिर उसको किसी ना किसी दूसरे स्टेट का चीफ जस्टिस बनाया जाता है और फिर वहां से वो supreme court लाया जाता है। ये स्टैंडर्ड प्रोसीजर है। फिर वो चीफ जस्टिस बने मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के, और वो 16 अक्टूबर 2012 से 11 अप्रैल 2013 तक वो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बने और फिर वो प्रमोट होके supreme court में आ गए और अब वो 23 अप्रैल 2021 में एज CJI रिटायर हो जाएंगे। दूसरे नंबर पे जो हैं nv ramanna साहब, ये आंध्र प्रदेश के हैं और ये हैदराबाद में प्रैक्टिस करते थे, आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के ये जज बने और उससे पहले ये एडिशनल एडवोकेट जनरल 1998 से 2000 तक थे। ये वहां पे जज 27 जून 2000 को बनाए गए और इनके बारे में ये कहा जाता है कि एडिशनल एडवोकेट जनरल जब थे तो उस समय चंद्रबाबू नायडू की सरकार थी। जब ये जज बने तब भी चंद्रबाबू नायडू चीफ मिनिस्टर थे। तो ऐसा माना जाता है और ऐसा कहा जाता है कि इनकी और चंद्रबाबू नायडू की बहुत घनिष्ठता है। तीसरे नंबर पे हैं, मैं अभी कॉलेजियम की बात कर रहा हूं, ये समझ लीजिए फिर अगली बात समझने में आसानी होगी। तीसरे नंबर पे रोहिंटन फली नरीमन है।
नो नॉनसेंस जज, मूल रूप से महाराष्ट्र के रहने वाले, विदेश में पढ़ाई किए, फिर supreme court में प्रैक्टिस करते हैं, और ये वो हैं जो सीधे बार से supreme court जज बने। सीधे बार से मतलब ये उस मतलब इस, किसी हाई कोर्ट के जज और फिर CJI वाले रूट से नहीं आए। एक एक्सेप्शन होता है, ये हिंदुस्तान के पांचवें ऐसे व्यक्ति हैं, मतलब ऐसे लॉयर हैं जो सीधे प्रैक्टिस करते हुए इनको सात जुलाई 2014 को सीधे supreme court का जज बना दिया गया था। हाई कोर्ट का नहीं, supreme court का, क्योंकि बाकी जगह जब हाई कोर्ट के जज बनते हैं तो कुछ लोग बाहर से आते हैं, कुछ लोग सर्विसेज से आते हैं, हायर, हायर जुडिशियल सर्विसेज से, ये सीधे supreme court के जज बनाए गए थे। तो ये नंबर तीन पे है, ये सात जुलाई 2014 को। नंबर चार पे एक इंपॉर्टेंट आदमी है, नंबर चार पे justice uu lalit हैं। ये भी मूल रूप से महाराष्ट्र के निवासी हैं, supreme court में प्रैक्टिस करते थे, और ये भी छठे वो व्यक्ति हैं जिनको सीधे बार से supreme court जज बना दिया गया है। ये भी जज के रूट से नहीं आया, मतलब ये लॉयर थे, प्रैक्टिस करते थे supreme court में। तेरह अगस्त 2014 में जब बीजेपी की नई सरकार आई, मतलब नरेंद्र मोदी साहब की सरकार आई, तो इनको सीधे supreme court जज बना दिया गया। इनके बारे में एक चीज और जान लीजिए, ये इसलिए जानना जरूरी है क्योंकि उससे बहुत सी चीजें क्लियर होंगी। मैं कुछ चीजें आपको खुद भी इन्फर करना पड़ेगा। ये अमित शाह साहब के लॉयर थे उस केस में, सोहराबुद्दीन तुलसीराम प्रजापति एनकाउंटर केस, जिसमें अल्टीमेटली ये हुआ था कि किसी को सजा नहीं हुई थी, सब लोग छूट गए थे। तो ये उसमें अमित शाह साहब के लॉयर थे, उनकी तरफ से ये supreme court में अपीयर होते थे। इनकी भी मतलब घनिष्ठता, या जैसे एनवी रमन्ना की घनिष्ठता कही जाती है चंद्रबाबू नायडू से, तो इनकी भी घनिष्ठता या नजदीकी क्लाइंट के ही माध्यम से अमित शाह साहब से भी बोली जाती है। जो, और ये भी महाराष्ट्र के हैं। पांचवें जो हैं, जो मतलब इस समय कॉलेजियम में, वो खनवाल खानविलकर हैं। खानविलकर साहब भी महाराष्ट्र के हैं, बॉम्बे हाई कोर्ट में ही प्रैक्टिस करते थे। उनतीस मार्च दो हज़ार को, उसी दिन जिस दिन जस्टिस बोबडे हाई कोर्ट जज बने थे, सेम डे ये दोनों लोग हाई कोर्ट जज बने थे। और उसके बाद ये कुछ पांच छह महीने के लिए हिमाचल प्रदेश के चीफ जस्टिस बने, फिर ये भी मध्य प्रदेश के चीफ जस्टिस बने चौदह चौबीस नवंबर 2013 से तेरह मई 2016, उसके बाद ये चीफ supreme court के जज बन के आ गए। ये बताने का दो तीन वजह से मैं आपको बता रहा था। एक तो अभी जो है उसमें से पांच जज में से चार लोग मूल रूप से महाराष्ट्र के रहने वाले हैं, मूल उनका जो घर है। अब इन पांच में से दो लोग तो बाहर से आ रहे हैं, तो अब बचे तीन। अब इसमें फिर से बता दें, ये पांच जज में से दो लोग तो बाहर से आ रहे हैं, तो बचे तीन जज। ये बताना इसलिए जरूरी है, उन तीन जज में दो जज मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में रहे हैं। एक जस्टिस का नाम इसलिए ले ले रहा हूं, तब आपको बहुत क्लियर हो जाएगा कि ये क्यों हो रहा है। उनका नाम है justice maheshwari. Justice maheshwari इस समय आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं और वो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में 2005 से जज बन गए थे। और जब जस्टिस बोबडे और जस्टिस खानविलकर आए तो इन्होंने उनके साथ एक लंबा समय एज ब्रदर जज, मतलब वो भी बेंच में थे, ये लोग चीफ जस्टिस थे, उनके साथ काम किया है। तो मानी हुई बात है कि अगर साथ काम किया है तो इनका एक रेपो उनसे ठीक होगा। दूसरा क्या है, अब ये आंध्र प्रदेश के जस्टिस हैं, आंध्र प्रदेश से एमवी रमन्ना साहब भी आते हैं, और जब भी किसी जगह का कोई चीफ जस्टिस अपॉइंट होता है तो कॉलेजियम के अलावा उस बेंच से जो जज आया हुआ रहता है supreme court में, उसके, उससे भी सलाह मशवरा किया जाता है और रिटर्न में किया जाता है। ये कोई वो नहीं, रिटर्न में वो भी अपनी सलाह देता है कि इस लायक। तो एक तरह से इनका डायरेक्ट रेपो जो पांच कॉलेजियम के वो हैं, उसमें से, अ, जस्टिस बोबडे, जस्टिस रमन्ना और justice maheshwari के साथ डायरेक्ट रेपो एक तरह से है। अब इनको jagan reddy इनके ऊपर भी आक्षेप लगा रहे हैं कि ये जो justice maheshwari हैं ये उसी तरह से रोस्टर बनाते हैं और हमें दिक्कत करते हैं, ये करते हैं। अब एक चीज समझ लीजिए, justice maheshwari जो हैं वो 29 जून 1961 बॉर्न है, तो अगर उन वो supreme court नहीं भी जाते हैं तब भी वो रिटायर होंगे, अ, 28 जून 2023 में, अभी 3 साल, अ, करीब उनको हाई कोर्ट में और रहेंगे। ये इनके लिए मुश्किल होगा jagan reddy साहब के लिए। अच्छा, चूंकि उनका 1, 2 और 5, मुझे ऐसा लगता है कि maheshwari साहब के पास वो ताकत है कि तुम मतलब I is well entrenched, वो कोई ऐसे हल्के फुल्के जज, अ, चीफ जस्टिस नहीं है। अब यहां पे फिर वापस आ जाएं आपको समझाने के लिए कि ये क्यों हो रहा है। ये इसलिए जो, जो आप खुद समझिएगा, जस्टिस बोबडे 23 अप्रैल 2021 में रिटायर हो रहे हैं। नॉर्मल अगर चलता रहता है तो एनवी रमन्ना साहब 24 अप्रैल 2021 से 26 अगस्त 2022 तक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहेंगे। और इनको कहा जा रहा है कि ये इनकी एक किसी मतलब चीफ मिनिस्टर चंद्रबाबू नायडू से इनकी घनिष्ठता है, जैसा, अ, jagan reddy आरोप लगा रहे हैं। इस बीच जो नंबर 3 है, अ, nariman साहब, वो ऑलरेडी 12 अगस्त 2021 में रिटायर हो जाएंगे, तो अब वो तो बनेंगे नहीं। जो नंबर 4 पे uu lalit साहब हैं, वो अगर ये सब ऐसे ही चलता रहा तो एनवी रमन्ना के रिटायर होने के बाद वो 27 अगस्त 2022 से 8 नवंबर 2022 करीब सितंबर अक्टूबर 3 महीने से और कम 2.5 महीने के लिए करीब वो भी supreme court, आ, वो भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनेंगे। और जो 5 नंबर के खनवालकर साहब हैं वो 29 जुलाई 2022 में ऑलरेडी रिटायर हो जाएंगे, तो वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया नहीं बनेंगे। अब इसमें क्यों इंपॉर्टेंट है? इसमें इसलिए इंपॉर्टेंट है कि एनवी रमन्ना साहब जो हैं वो अगर 24 अप्रैल 2021 से 26 अगस्त 2022 तक रहते हैं तो वो क्रूशियल समय है, कई जगह के इलेक्शन है और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इलेक्शन है कहां का? उत्तर प्रदेश का। ऐसा माना जा रहा है कि उनकी घनिष्ठता, थोड़ी, चंद्रबाबू नायडू से, जैसा jagan reddy कह रहे हैं। अब अगर इस तरह का CJI बैठ जाता है तो हमारा जो, जो इस समय का आप लोग देख ही रहे होंगे, तो इस समय की जो हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप है वो कंफर्टेबल नहीं है। अब क्या होता है, आज तक तो ऐसा हुआ नहीं है कि इस डायरेक्ट लाइन को कहीं चेंज किया गया हो। अब एक चीज ये हो सकती है कि अभी अप्रैल है, अक्टूबर में बैठे हैं, 7 महीने में इतना उनके ऊपर आरोप लगाना शुरू करो jagan reddy के थ्रू कि वो या तो खुद ही हाथ जोड़ दें, रिजाइन कर दें, कुछ कर दें, वो मतलब वो कहें कि I don't want this. Resign बहुत से लोगों ने चीफ जस्टिस, पहले भी बहुत supreme court के जजेस ने किया जब इस तरह की बात, या एक ऐसा माहौल बना दो जहां पे ये उनको सुपरसीड करने में आसानी रहे कि भाई ये तो बहुत ही ऐसे जस्टिस थे, इस तरह का। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं क्योंकि jagan reddy ने एक, क्योंकि it amounts to contempt. अगर प्रशांत भूषण ने कुछ, आ, कोई आदमी मोटरसाइकिल पे बैठ गया था उसके लिए कह दिया था, उनके ऊपर कंटेम्प्ट को वो चला, तो here also it amounts to contempt. एक चीफ मिनिस्टर खुलेआम ये आरोप लगा रहा है, और आरोप सिर्फ ये नहीं लगा रहा, आरोप ये लगा रहा है कि उनकी लड़की भी, जस्टिस रमन्ना की लड़की जो अमरावती में हाई कोर्ट शिफ्ट होना है, उसमें जमीन का स्कैंडल हो, सब डिटेल के साथ दे रहे हैं। तो it also amounts to, मेरे हिसाब से कहीं ना कहीं अवमानना का मामला भी है। लेकिन ये, ये प्योर पॉलिटिक्स है मेरे हिसाब से, क्योंकि अगर रमन्ना साहब नहीं आते हैं तो uu lalit साहब, जिन्होंने सोहराबुद्दीन और तुलसीराम प्रजापति में अमित शाह साहब के लॉयर के तौर पे काम किया था, उनको एक लंबा समय मिलता है 24 अप्रैल 2021 से, नहीं बीच में 24 अप्रैल से नहीं मिलेगा, करीब 2 महीने 3 महीने के लिए nariman साहब भी आएंगे और उसके बाद फिर वो एक लंबा समय 22 अगस्त से उनको मिल जाएगा, 22 अगस्त 2021 से 8 नवंबर 2022 तक का एक लंबा समय उनको मिल जाएगा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की कुर्सी पर रहने का।
मेरे हिसाब से इस समय कॉन्स्टिट्यूशन के ये तीनों विभागों में जो विधायिका है वो इंटरफियर करने की कोशिश कर रही है। अच्छा या बुरा है आज की तारीख में उसका जो, जो अपॉइंटमेंट का सिस्टम है वो ही है, वो होना चाहिए नहीं होना चाहिए वो एक अलग विषय है, लेकिन आज की तारीख में मुझे ऐसा लग रहा है कि विधायिका कहीं ना कहीं न्यायपालिका को डिस्टर्ब करने की कोशिश कर रही है। धन्यवाद। अगर आपको दी पब्लिक के कार्यक्रम पसंद आते हैं तो इन्हें लाइक करें। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो दी पब्लिक के पेज को लाइक करें। अगर आप चाहते हैं कि हम निष्पक्ष पत्रकारिता को जारी रखते हुए आपसे जुड़े मुद्दों पर सवाल उठाते रहें तो हमें सहयोग करें। आपका छोटा से छोटा सहयोग भी इस मुहिम को जारी रखने में हमें ताकत देगा। डोनेट करने के लिए डिटेल्स जो हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई हैं। धन्यवाद।